नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहाँ पे आप सभी के साथ बात करूंगा आईटी स्टॉक्स के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं टीसीएस के क्वार्टर थ्री के नंबर्स आ चुके हैं एंड आप लोगों ने टीसीएस के नंबर्स पता कर ही लिए होंगे एंड नहीं करे और हमारी वीडियो देखना चाहते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। टीसीएस के क्वार्टर थ्री के नंबर्स कैसे रहे, कंपैरिजन कराया मैंने कि जो मार्केट के एनालिस्ट थे उन्होंने जो अनुमान लगाया था उसके सामने कैसे पेश करे हैं एंड आपके लिए जो डिविडेंड पे करा है सेवेंटी फाइव रुपीज पर शेयर का, वो अपने आप में काफी बड़ा सरप्राइज था। स्पेशल डिविडेंड दिया कंपनी ने सिक्सटी सेवन रुपीज पर शेयर का और आठ रुपए पर शेयर का डिविडेंड दिया इन टर्म। और ये उम्मीद थी, ये मैंने भी आपके साथ शेयर करा, आठ से दस रुपए के बीच में टीसीएस डिविडेंड दे सकता है, वो एक्चुअल में आया, लेकिन सिक्सटी सेवन रुपीज पर शेयर जो ये स्पेशल डिविडेंड आया इसकी उम्मीद नहीं थी। एक चीज है जो मैं नोटिस कर पा रहा हूं वो ये कि काफी लोगों को ये नहीं समझ में, मतलब वेट करते हैं वो, कोई मेरी मेरे पास भी कमेंट आते हैं कि हम टीसीएस के रिजल्ट्स का आपके आपकी वीडियो का वेट कर रहे थे, ये तो आप लोग खुद चेक नहीं कर पाते क्योंकि बहुत लोगों को पता नहीं है कि कैसे जाना है साइट पे और कैसे चेक करना है। तो मेरा जो सेकंड चैनल है उस पर मैं आज आपके लिए एक वीडियो अपलोड करूंगा जहां मैं स्क्रीन शेयर करता हूं, वहां दिखाऊंगा कि कैसे मैं बीएसई की साइट पे जाऊंगा, कैसे रिजल्ट्स खोलूंगा और कहां पे मुझे दिखता है कि रिजल्ट्स कैसे हैं, डिविडेंड कब कितना दिया है कंपनी ने, कब एक्स डेट है, कब रिकॉर्ड डेट है। होप आपको पूरा क्लियर कर दूंगा आज एंड अगली वीडियो से, मतलब अगले रिजल्ट से, आज के बाद जो भी रिजल्ट्स आएंगे उसमें आपको किसी की वीडियो का इंतजार नहीं रहेगा, मतलब मेरी भी नहीं रहेगा। बट ठीक है, हाँ, अगर आप देखना चाहते हैं अपने पढ़ने के बाद वो अलग बात है, बट इंतजार नहीं करेंगे। अब कभी कभार क्या होता है कि रिजल्ट्स बहुत सारे आते हैं लेकिन हर स्टॉक को मैं डिस्कस नहीं करता या कोई भी डिस्कस नहीं करता। अभी तो चलो स्टार्टिंग है, एक एक रिजल्ट आ रहे हैं। अभी जब पंद्रह दिन बाद जब रिजल्ट सीजन पूरी तरीके से स्टार्ट होगा ना, तो वो एक एक दिन में दस दस बीस बीस रिजल्ट्स आएंगे। आपके पास कौन सा स्टॉक है कोई नहीं बोल रहा है तो आप खुद जाओ डायरेक्ट देख लो, सिंपल, ठीक है। तो वो मैं आज आप सभी के साथ शेयर करूंगा। लेकिन यहां जो मेरे पास कमेंट्स हैं वो ये है मेरे टीसीएस वाले रिजल्ट्स की वीडियो पे कि रिजल्ट्स तो आ गए, अब कल क्या हो सकता है। तो मैं शॉर्ट में बोलूं तो आईटी स्टॉक में मुझे कल कोई बड़ा एक्शन होता दिख नहीं रहा है, क्योंकि रिजल्ट्स अगर हम देखेंगे तो प्रॉफिट नंबर थोड़ा सा मार्केट की एक्सपेक्टेशंस के सामने कमजोर है, मार्जिन्स कमजोर है, रेवेन्यू ऊपर है। सेकंड थिंग, जो ये स्पेशल डिविडेंड है इसने मूड बिगाड़ा, पूरा का पूरा बदल दिया, पूरा मूड बदल दिया पॉजिटिव साइड पे। अब बहुत आपको भी पता है, मुझे भी पता है, जो रिटेल इन्वेस्टर है ना वो डिविडेंड को, बोनस को और स्टॉक स्प्लिट को इस नजर से देखता है जैसे पैसा, पैसा फ्री का मिल रहा है, लेकिन होता कुछ नहीं है ये, लेकिन उन्हें ऐसा लगता है। तो ये सिक्सटी सेवन सेवेंटी फाइव रुपीज का डिविडेंड बहुत बड़े रूप में सामने आएगा और पब्लिक खरीदेगी, डेफिनेटली खरीदेगी।
स्टॉक का प्राइस और थोड़ा ऊपर चला गया तो, तो पब्लिक टूट के पड़ेगी, मुझे पता है। तो ये नेगेटिव जो भी है मुझे लगता है यहां नहीं रहेगा। अब आपको इंतजार करना चाहिए ट्वेल्थ जनवरी का। क्यों? क्योंकि उस दिन आने वाले इन्फोसिस और एचसीएल टेक्नोलॉजीज के नंबर, वो नंबर यहां से तो अभी कोई सेंटीमेंट बिगड़ा या सुधरा नहीं है, तो यहां हम न्यूट्रल बेस पे रखते हैं और हटाते हैं। एक से दो परसेंट का मूव आ सकता है इधर अपसाइड इधर डाउन साइड। अब ये तो नहीं पता कि नीचे जाएगा ऊपर जाएगा, क्योंकि रिजल्ट ऐसा कुछ कह नहीं रहे हैं, खराब अच्छे दोनों ही नहीं कह रहे हैं। हाँ, थोड़ी कमेंट्री देखें तो लॉन्ग टर्म के लिए रोबोस्ट बताइए, शॉर्ट टर्म में थोड़ा एट्रिशन रेट को उन्होंने और घटता बताया, वैसे तो अच्छी बात है, बट जो हेड काउंट आए हैं वो इस बार माइनस में आए हैं क्वार्टर थ्री में। जो ड्यूरिंग क्वार्टर थ्री है वो जो एडिशन जो जोड़ा गया है लोगों को वो माइनस में आए, लगभग दो हज़ार लोग माइनस में है, ठीक है। तो ये थोड़ा नेगेटिव है। बाकी आगे वो कह रहे हैं कि हेड काउंट जारी है, हायरिंग जारी है, देखते हैं क्या होता है। बाकी ओवरऑल चार्ट्स पे बात करते हैं एक एक करके। टीसीएस मेरे हिसाब से कल तो चार्ट्स पे रिएक्शन कम ही रहेगा, टीसीएस का इसी पे रिएक्शन रहेगा। बाकी कुछ लेवल्स देख लेते हैं हम जो समझ में आ रहे हैं कि लेवल्स कैसे रह सकते हैं। तो चलिए मैं आपके साथ लेवल्स डिस्कस कर देता हूं। <clears throat> आज रिजल्ट से पहले स्टॉक में जो तेजी थी मुझे लगता है डिविडेंड को एडजस्ट कर रहा था स्टॉक। स्टॉक की बात करें तो स्टॉक में एक लगभग हेड एंड शोल्डर का पैटर्न जो बन रहा था, अगर मैं थोड़ा बड़ा देखूं, उसका शानदार ऊपर की तरफ स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया है। स्टॉक की बात करें तो ऊपर में स्टॉक अराउंड आपके लिए thirty three sixty sixty five तक आ सकता है और नीचे दोबारा जाता है तो वही थर्टी टू हंड्रेड के लेवल से जो आपके लिए कल लो लगे थे आज भी वही होगा। तो ये आपका टीसीएस पे भी हो गया। अब आते हैं इन्फोसिस, जिसके ट्वेल्थ जनवरी को नंबर्स आने वाले हैं। मैं इसका प्रीव्यू भी लेके आऊंगा आपके लिए कल के सेशन में कि कैसे नंबर्स रह सकते हैं, लेकिन अभी मैं आपके साथ प्रॉपर चार्ट्स पे बात करूंगा। इसमें भी हेड एंड शोल्डर बन रखा है, बट इसमें नीचे की तरफ ब्रेकडाउन हो गया है और स्टॉक अभी नीचे ही ट्रेड कर रहा है। स्टॉक जब तक फिफ्टीन ट्वेंटी के ऊपर नहीं निकलेगा तो चार्ट्स पे तो नेगेटिव है, बाकी देखो कैसा होता है। यहाँ पे अभी फ्रेश लॉन्ग्स की राय तो नहीं दूंगा। इनफैक्ट मैं आपसे यही कह रहा हूं कि अब रिजल्ट्स के बाद ही आपको खरीदना है जो भी लेना है। अब टीसीएस निकल गया, कल रिएक्शन आने दो फिर खरीद लेंगे। इन्फोसिस भी नंबर्स तक रुक जाओ, जिसपे है वो बना रहे, बेचने की भी राय नहीं होगी। सेम एचसीएल टेक की भी बात यही है। अब विप्रो की बात करें तो थर्टींथ जैन को इसके नंबर आएंगे। इसका पैटर्न देखें तो इसका पैटर्न थोड़ा इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे डबल बॉटम टाइप बना हुआ है, लगभग थ्री सेवेंटी फाइव, थ्री सेवेंटी के अराउंड स्टॉक सपोर्ट ले लेता है और वहीं से घूमता है, बट कंटिन्यू बड़े चार्ट्स पे लोअर लोज भी लग रहे हैं। तो हम देखें तो इसमें अभी ना हमें डायरेक्ट संकेत मिल नहीं रहे हैं, बट इन लेवल्स पे बेचने का बिल्कुल मतलब नहीं बनता है किसी भी IT stock को, चाहे वो टीसीएस हो, इन्फोसिस हो, विप्रो हो या फिर टेक महिंद्रा हो। एचसीएल टेक फिर भी ऊपर आ गया है, आउट परफॉर्मेंस आई है वहां से, बट इन चार स्टॉक्स को तो बेचने का मतलब बनता ही नहीं है इन लेवल्स पे। तो आपको पॉजिटिव व्यू रखना है। रिजल्ट्स जैसे जैसे निकलते जाए, रिजल्ट्स के बाद गिरे तो खरीदने के मौके ढूंढो, जिस पे है एवरेज करने के मौके ढूंढो, नहीं गिरता ऊपर जाता है तो प्रॉफिट को एंजॉय करो, जिसने नहीं खरीदा है वो डिप्स का वेट करे। बस ये होगी मेरी वीडियो, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.